दोस्तों, क्या आपके gallbladder में भी पथरी है, स्टोन्स हैं और आप चाहते हैं इसका ऑपरेशन कराना, तो ये वीडियो ज़रूर देखें। दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर वैभव प्रताप सिंह और मैं आप लोगों का स्वागत करता हूं हमारे चैनल Friendlydoctor पे। तो दोस्तों, अगर gallbladder में आपके पथरी है तो इसका यूजुअली और कोई इलाज नहीं होता है सिवाय ऑपरेशन के। आपको सीवियर पेन हुआ होगा, आपने अल्ट्रासाउंड कराया होगा, उसमें आपको gallbladder में स्टोन्स के बारे में इंफॉर्मेशन मिली होगी। दोस्तों, जिसका बेस्ट टाइप ऑफ surgery होता है वो होता है laparoscopic cholecystectomy, यानी कि laparoscopic यानी कि दूरबीन के द्वारा मिनिमली इन्वेजिव, यानी कि बिना बड़ा कोई चीरा लगे बहुत ही छोटे छोटे माइन्यूट चीरे के इंसिजन या चीरे के थ्रू आपका ऑपरेशन कर दिया जाएगा। इसको बोलते हैं laparoscopic cholecystectomy. Cholecystectomy यानी कि gallbladder को रिमूव करना, ठीक है। तो अगर gallbladder में स्टोन्स आपका भरा हुआ है तो बेस्ट जो टेक्निक है, ओपन भी होती है बट laparoscopic आजकल बेस्ट होती है। तो दोस्तों, अगर बात करें कि क्यों ये बेस्ट है और ओपन के ऊपर क्यों प्रेफर किया जा रहा है, दोस्तों जो ओपन cholecystectomy होती है उसमें एक तो पहली बात है जो एनेस्थीसिया होता है, आपको जीए जनरल एनेस्थीसिया, बड़ा एनेस्थीसिया दिया जाता है और एक मेजर surgery के, अ, अ, के अकॉर्डिंग उसको ट्रीट किया जाता है और आपको इंसिजन जो होता है वो भी काफी बड़ा दिया जाता है, आपको बड़ा इंसिजन दिया जाएगा ऐसे या ऐसे, ठीक है। और जो laparoscopic surgery उसमें आपके बहुत छोटे छोटे दो तीन इंसिजन दे दिए जाएंगे, तो इसीलिए जो ओपन cholecystectomy होगी उसका पेशेंट काफी लंबे समय तक एडमिट रहता है, उसमें थोड़े से कॉम्प्लिकेशन चांसेस थोड़े से बढ़ जाते हैं। बट laparoscopic cholecystectomy का जो पेशेंट होता है वो एक या दो या तीन दिन ही एडमिट रहना पड़ता है और साथ ही साथ बहुत सारे डॉक्टर्स उसको स्पाइनल एनेस्थीसिया, मतलब जीए भी ना देना पड़े, स्पाइनल एनेस्थीसिया में भी कर देते हैं और इसलिए कॉम्प्लिकेशंस के जो चांसेस होते हैं और भी कम हो जाते हैं और आप बहुत जल्दी अपनी एक्टिविटी रिज्यूम कर सकेंगे। तो दोस्तों, surgery करने के पहले क्या-क्या मतलब, अ, चीजें हैं जो आप ध्यान में रखनी होगी, तो डॉक्टर किसी आप सर्जन को दिखाएंगे। Laparoscopic cholecystectomy usually general surgeon करता है या गैस्ट्रो सर्जन जो एमसीएच होते हैं वो भी कर सकते हैं, एमसीएच गैस्ट्रो सर्जन भी कर सकते हैं। तो आपको एग्जामिन करेंगे कि कहीं और कोई प्रॉब्लम तो नहीं है आपको बॉडी में, जॉन्डिस वगैरह तो नहीं हो रहा है, बहुत सारी चीज़ें हैं वो देखेंगे। और, अ, आपका जनरल वेलबींग, हार्ट की कोई कंडीशन तो नहीं है, ये सब चीज़ें एनालिसिस करने के बाद आप ऑपरेशन के लिए सूटेबल कैंडिडेट हैं, सब देखने के बाद आपको पैथोलॉजिकल टेस्ट कराए जाएंगे। इसमें बहुत सारे टेस्ट हैं, इसमें वायरल मार्कर की कोई आपको हेपेटाइटिस बी, हेपेटाइटिस सी कहीं डॉर्मेंट पड़ा तो नहीं है, हेपेटाइटिस एचआईवी वायरस तो नहीं है, आपका सीबीसी किया जाएगा, कोई बॉडी में इन्फेक्शन तो नहीं है, आपका लिवर फंक्शन टेस्ट किया जाएगा, एलएफटी किया जाएगा, जो ये देखेगा कि कहीं आपका बिलीरुबिन या जॉन्डिस वगैरह तो नहीं हो रहा है, ठीक है। उसके बाद रेडियोलॉजिकल टेस्ट होंगे, अल्ट्रासाउंड यूजुअली आपका हो चुका होता है, हो सकता है ऑपरेशन के दो तीन दिन पहले सर्जन दोबारा रिपीट कराए करंट स्टेटस देखने के लिए कि gallbladder की जो वॉल वगैरह है वो ठीक है, कहीं gallbladder फट तो नहीं रहा है, ठीक है, क्या ये कैंडिडेट laparoscopic surgery के लिए पर्याप्त मतलब ऑप्टिमम है इसकी चीज़ें कि नहीं। और हो सकता है इफ नीडेड एमआरसीपी की जांच होती है, ये एमआरआई में किया जाता है इफ़ नीडेड। कई बार ऑब्स्ट्रक्शन आ जाता है, रुकावट आ जाता है, साथ में और भी कोई बीमारी चल रही होती है, कोई पथरी आपकी खिसक के बाइल डक्ट में चली जाती है, अगर सबका डाउट होता है तो Doctor आपको एमआरसीपी भी एडवाइस करेगा। तो ये सारी चीज़ें पहले अगर कराई जाएँ तो आपको घबराना नहीं है, सब रूटीन टेस्ट होता है, अकॉर्डिंग टू पेशेंट उसको जो भी आवश्यकता होती है वो सब कराया जाता है। दोस्तों surgery के दौरान क्या होता है, surgery के दौरान छोटे छोटे कई सारे, जैसे ये हमारा बॉडी है, ठीक है, ये लिवर है, छोटे छोटे कई सारे पोर्ट बनाए जाते हैं, इन्हीं के थ्रू इंस्ट्रूमेंट्स इंसर्ट किया जाता है और इन्हीं के थ्रू gallbladder जो है आपका, ये gallbladder है, यहीं से बांध के इसको इन्हीं छोटे से पोर्ट के थ्रू बाहर भी निकाल लिया जाता है। ठीक है, तो इसमें हम लोग समझते हैं ये आपका अम्बिलिकस है, नेवल वाला इलाका है, यहाँ से एक लाइट का सोर्स भेजा जा रहा है। ठीक है, इसमें कार्बन डाइऑक्साइड थोड़ी गैस भी भरी जाती है ताकि आपको साफ दिखे, तो इसी को बोलते हैं दूरबीन। ठीक है, ये लाइट का सोर्स है, ये दूरबीन है, ये ऐसे लाइट थ्रो कर रहा है और यहाँ पे अम्बिलिकस आपका जो नेवल होता है यहाँ से लगाया गया था। और ये अलग अलग पोर्ट, अब डिपेंड करता है सर्जन पे, कोई सर्जन इसके अलावा एक या दो पोर्ट कम भी हटा भी देते हैं, एक या दो पोर्ट से भी कर लेते हैं। ठीक है, और usually one two three port extra लगाए जाते हैं। ये आपके इंस्ट्रूमेंट्स हैं। ठीक है, ये gallbladder आपका यहाँ से बांध देंगे और ये फिर ये किसी इनमें से किसी भी एक पोर्ट से बाहर निकाल लिया जाएगा। ठीक है, ये थोड़ा सा हम लेटा हुआ पेशेंट, उसका पेशेंट का टमी है, ये अम्बिलिकस था, अम्बिलिकस से वही जो मैं बोल रहा था, लाइट लाइट दिखाई जा रही है, गैस भरी जा चुकी है इसमें कार्बन डाइऑक्साइड, ये gallbladder है, ये इंस्ट्रूमेंट उसको पकड़ रहा है और ये फाइनली यहाँ से बाहर इस इतने छोटे से चीरे से ही निकाल लिया जाएगा। तो इस तरह से ये surgery आपका करी जाएगी। ठीक है, ये एक्चुअल इमेज है, इस तरह का इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं। ठीक है, ये Doctor साहब हैं, ये असिस्टेंट है, ये पोर्ट लगा हुआ है, ये अम्बिलिकस से लाइट सोर्स होगा और Doctor आपका हाथ में इंस्ट्रूमेंट्स लिए रहते हैं, ओटी की इमेज है और आपको स्क्रीन पे देखते रहते हैं। ठीक है, ये इंस्ट्रूमेंट Doctor को दिख रहा है और उसी के थ्रू वो gallbladder बांध के लाइगेट करके इसी पोर्ट के थ्रू निकाल लेगा। तो दोस्तों surgery के बाद क्या होगा, medical टीम जो होगी आपकी, Doctor की, एनेस्थीसिया की, पैरामेडिकल स्टाफ की, वो थोड़ा सा मॉनिटर करेंगे। सिंस आपको एनेस्थीसिया दिया जाता है तो आपको मॉनिटरिंग किया जाएगा, यूरिन आउटपुट वगैरह देखा जाएगा, हो सकता है कैथेटर लगाया जाए आपको पेशाब के थ्रू, क्योंकि आप होश में नहीं होंगे मे बी फॉर सम टाइम। फिर आपका ब्लड प्रेशर, पल्स रेट, आपका सैचुरेशन, सारी चीज़ें मॉनिटर किया जाएंगी। और जब आप एनेस्थीसिया का इफेक्ट वेन ऑफ हो जाएगा तो आपको रिलैक्स करने को बोला जाएगा। यूजुअली अगर कॉम्प्लिकेशंस होती नहीं है तो यूजुअली आपको सेम डे भी डिस्चार्ज किया जा सकता है या नेक्स्ट डे भी डिस्चार्ज किया जा सकता है, अगर सारी चीज़ें surgery में ठीक ठाक निकल गई हों तो और आपको कोई प्रॉब्लम ना हो तो नेक्स्ट डे आपको यूजुअली डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। मे बी एक या दो दिन, मतलब डिपेंड्स, हो सकता है रोका जाए ऑन योर कंडीशन। ठीक है, तो इतना आसान surgery होती है ये।
surgery करने के बाद कुछ कुछ प्रिकॉशंस आपको लेने होंगे, जैसे कि हैवी वेट्स जो हैं वो आप नहीं उठाएंगे, जो पानी की मात्रा है वो अच्छी रखेंगे, फूड जो होगा आपका हाई फाइबर जो डाइट होगी, फाइबर रिच डाइट लेंगे आप। जो वुंड्स हैं उनका ख्याल रखेंगे, ऐसा नहीं कि बिल्कुल आपको एक दो दिन डिस्चार्ज कर देगा तो आप भूल ही गए, ठीक है। वुंड्स में इन्फेक्शन हो सकता है, उसमें एब्सेस फॉर्मेशन हो सकता है, उसमें कोई साइनस बन सकता है, तो वुंड का हम लोग इन्फेक्शन ना हो उसका ध्यान रखेंगे और ग्रेजुअली अपनी एक्टिविटी इंक्रीज करेंगे। ऐसा नहीं है कि तुरंत हमने डिस्चार्ज के बाद हम पूरा अपना काम करने चले गए, पूरा विगरस जिम में वर्कआउट करना स्टार्ट कर दिया, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है। और आप हल्का हल्का जो वॉक करेंगे थोड़ा थोड़ा रेगुलर, ताकि आपकी वेन्स में थ्रोम्बस, कोई मेजर surgery के बाद आपकी वेन्स में कई बार क्लॉटिंग वगैरह हो जाती है, उसको अवॉइड करने के लिए आप उठ के बैठेंगे, ठीक है, थोड़ा सा अपने बॉडी को हिलाएंगे, लेग्स रेज करेंगे, लेग्स डाउन करेंगे और खड़े होंगे, खड़े होकर थोड़ा सा वॉक करने का प्रयास करेंगे, ग्रेजुअली धीमे धीमे अपनी एक्टिविटी को इंक्रीज करें। यूजुअली सात दिन के बाद आप अपनी सारी जो डे टू डे एक्टिविटीज, ऑफिस जाना वगैरह सब रिज्यूम कर सकते हैं। दोस्तों ऑपरेशन के बाद इतना छोटे से ये ये अम्बिलिकस है, नेवल वाला इलाका जहां से लाइट सोर्स गया था, इतने छोटे छोटे आपको चार, कुछ सर्जन तीन, ऐसे बस इतना सा रेजिडुअल रहेगा, ये भी कुछ समय बाद दिखने बंद हो जाते हैं। इसी को कहते हैं laparoscopic cholecystectomy या दूरबीन से ऑपरेशन gallbladder कराना। उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, हमारे इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you friends, stay healthy, stay happy.